हाई फ्रेंट्स अब मैं बात कर रहा हूं Royal Enfield Classic 350 Signals की 2023 में second service की क्या cost है तो दोस्तों दो चीजे हैं एक तो हमारी part की cost लगती है और labor हमारी free रहती है जैसे कि आप देख रहे है second free service जो basically 5000 km और 6 months में होती है अगर मैं इसके आपको charges दिखाऊं कोई charges नहीं लगते है इसके charges 0 है तो free service का मतलब यही होता है कि सिर्फ labor charges नहीं लगते है मगर जो parts होते हैं parts के charges लगते हैं तो second service में ज़्यादा कुछ नहीं होता दो ही parts change होते है एक तो हमारा lubricant होता है chain का और cleaner kit होती है जो basically 120 ml यहाँ पे लगी है और यह होता है liquid gun semi synthetic जो की liters में होता है 0.20 liters जो basically top up होता है ठीक है तो अगर हम इसकी cost देखें तो 239 rupees हमारे लगे हैं chain lubricant के बाकी 78 liquid gun के total जो charges लगे 317 including GST यह डेली की बता रहा हूँ डेली की service है न्यू डेली की और total आप charges देखेंगे 317 लगे है थैंक्यू दोस्तों